हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel C T T and T T Preparation में। और आज के इस वीडियो में मैं एन सी ई आर टी के हिस्ट्री के नोट्स को लेकर आई हूँ। यह हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है। हड़प्पा सभ्यता का दो वीडियो मैं और अपलोड की हूँ, उसको अगर आप नहीं देखे होइएगा तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उसको भी देख सकते हैं, क्योंकि जब आप उसको देखेंगे तभी ये चीज़ें सही तरीके से आपको समझ में आएगी। तो यह आपके CTET exam, किसी भी टेट एग्जाम जो पेपर टू का एग्जाम सोशल स्टडीज़ से देते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हेल्पफुल है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ज़्यादातर क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक से ही आते हैं। पिछले वीडियो में हम लोग हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़े थे, तो उसी से संबंधित है। इस प्रकार इस हड़प्पा में कई प्राचीन संरचनाएँ नष्ट कर दी गई। इसके विपरीत मोहनजोदड़ो कई बेह-, कहीं बेहतर संरक्षित था, क्योंकि हड़प्पा के बारे में हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे कि रेलवे लाइन जो बिछाई जा रही थी उस समय बहुत सारा ईंट निकाल लिया गया, जिसके कारण वह नष्ट हो गई थी। इसके विपरीत मोहनजोदड़ो जो था कहीं बेहतर और संरक्षित था। अब नगर नियोजन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि नगर सभ्यता का सबसे अनूठा पहलू शहरी केंद्र था। नगर नियोजन का जो हड़प्पा सभ्यता में सबसे अनूठा पहलू था वह था शहरी केंद्र। नगर दो हिस्सों में विभाजित था, पश्चिमी तथा पूर्व। पश्चिमी तथा पूर्व दो भागों में विभाजित था। पश्चिमी भाग छोटा था और साथ ही ऊंचाई पर बना था, जबकि पूर्वी भाग जो था यह बड़ा था लेकिन नीचा था। ध्यान दीजिएगा, पश्चिमी भाग जो था वह छोटा था, बड़ा नहीं था, लेकिन ऊंचाई पर बना हुआ था। लेकिन पूर्वी भाग जो था बड़ा था लेकिन नीचा था। ऊंचाई वाला भाग जो था उसको नगर दुर्ग कहा जाता था, लेकिन निचले हिस्से को निचला नगर कहा जाता था। दोनों हिस्सों को चार की चार दीवारियाँ पक्की ईंटों से बनाई गई थी और दोनों जो हिस्से थी उनकी जो चार दीवारियाँ बनाई गई थी वह पक्की ईंटों से बनाई गई थी। और ईंट इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि लगभग हजारों साल बाद भी उससे बनी दीवारें जो जो थी वह खड़ी थी। जैसे आजकल देखते हैं कुछ ही समय बाद दीवारें गिर जाती है पुरानी होने के बाद, लेकिन देखिए हजारों साल बाद वह दीवारें खड़ी थी। तो इसी से पता चलता है कि ईंट कितनी अच्छी रही होगी। फिर है दुर्ग की ऊंचाई का कारण था यहाँ की संरचनाएँ कच्ची ईंट और चबूतरे, कच्ची ईंटें के चबूतरे पर बनी थी। और दुर्ग की ऊंचाई का कारण क्या था? यहाँ की संरचना जो कच्ची ईंटों के चबूतरों पर बनी थी। और दुर्गों को दीवारों, दीवार से घेरा गया था, जिसका अर्थ है कि इसके निचले शहर, इसे निचले शहर से अलग किया गया था। दुर्ग जो था उसको दीवार से घेर दिया गया था। दीवार से घेरने का अर्थ था कि उसको निचले शहर से अलग किया गया था। निचला शहर भी दीवार से घेरा गया था। इसके अतिरिक्त कई भवनों के ऊंचे चबूतरों, कई भवनों को ऊंचे चबूतरे पर बनाया गया था जो नींव का कार्य करते थे।
और निचला शहर जो था वह भी दीवार से घेरा गया था। इसके अतिरिक्त बहुत सारे भवन ऐसे थे जो ऊँचे चबूतरे पर बनाए गए थे और और उनके जो जो चबूतरे थे वो नींव का कार्य करते थे। ऐसा प्रतीत होता है कि पहले बस्ती का नियोजन किया गया था और फिर उसके अनुसार कार्यान्वयन। पहले ऐसा लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि पहले बस्ती का पहले नियोजन किया गया था, फिर उसके अनुसार कार्यान्वयन किया गया था। इसके बाद नियोजन के अन्य लक्षण में ईंटें शामिल है जो धूप में सुखाकर अथवा भट्टी में पकाकर बनाई जाती थी, लेकिन उसका एक निश्चित अनुपात होता था। अनुपात होता था चार अनुपात दो अनुपात एक, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई। एक बार फिर से देख लेते हैं कि नियोजन का जो अन्य लक्षण था उसमें ईंट शामिल था। ईंट क्यों शामिल था? क्योंकि उसको धूप में सुखाकर या भट्टी में पकाकर बनाया जाता था, लेकिन उसका निश्चित अनुपात होता था बनाने का, जो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई चार अनुपात दो अनुपात एक था। ठीक है, इस प्रकार की ईंटें सभी हड़प्पाई बस्तियों में प्रयोग में लाई गई थी और इस तरह की जो बनी ईंटें थी सो जो हड़प्पाई बस्तियाँ थी जितने भी उनमें बस्तियों में प्रयोग में लाई गई थी। हालाँकि अधिकांश हड़प्पा बस्तियों में एक छोटा ऊँचा पश्चिमी तथा एक बड़ा लेकिन निचला पूर्वी भाग है, पर इस नियोजन में विविध विविधताएँ भी है। धौवला धौलावीरा और लोथल गुजरात जैसे स्थलों पर पूरी बस्ती किलेबंद थी तथा शहर के कई हिस्से में दीवारों हिस्सों हिस्से भी दीवारों से घेर कर अलग किए गए थे। लोथल में दुर्ग दीवार से घिरा तो नहीं था पर ऊंचाई पर बनाया गया था। देखिए नोट में दिया गया है यहाँ कि हड़प अधिकांश हड़प्पा बस्तियों में जो छो, एक छोटा ऊँचा पश्चिमी तथा एक बड़ा लेकिन निचला पूर्वी भाग भी था और यह जो था पर इस नियोजन में विविधताएँ थी और इसका जो नियोजन किया गया था इसमें बहुत सारी विविधताएँ थी। विविधताएँ इस तरह थी कि धौला धौलावीरा जो है और लोथल यह गुजरात में है, ऐसे स्थल पूरा में पूरा किलेबंदी था और शहर के कई हिस्से जो थे वह भी दीवार से घेर कर अलग कर दिए गए थे। लोथल में दुर्ग दीवार से घिरा तो नहीं था पर कुछ ऊंचाई पर बनाया गया था। अब आवास तथा नाले किस तरह के, के थे इसको भी हम लोग देखते हैं। हड़प्पा शहरों की सबसे अनूठी विशिष्टताओं में से एक ध्यान पूर्वक नियोजित जल का निकासी जो निकासी प्रणाली था। हड़प्पा सभ्यता की सबसे सबसे अच्छी विशेषता जो थी उसमें नियोजित जल निकासी प्रणाली था। यदि आप निचले शहर के नक्शे को देखें तो आप यह जान पाएँगे कि सड़कों तथा गलियों को लगभग एक ग्रिड पद्धति में बनाया गया था और ये एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। देखिए यहाँ का जो नक्शा जब आप देखिएगा तो पता चलेगा कि सड़क और नालियाँ जो थी उसको ग्रिड पद्धति से, किस पद्धति से, ग्रिड पद्धति से बनाया गया था और ये एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। इसके बाद ऐसा प्रतीत होता है कि पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था और फिर उनसे अगल बगल आवासों का निर्माण किया गया था। और देखने पर ऐसा प्रतीत होता है कि पैसे पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया और फिर उसके साथ जो अगल बगल का आवास था उसका निर्माण किया गया। यदि घरों से गंदे पानी को नालियों, गलियों और नालियों से जोड़ना था तो प्रत्येक घर की कम से कम एक दीवार का गली से सटा होना आवश्यक था। और जो गलियाँ थी उनको जो नाली से जोड़ना था उसके लिए जितना भी घर था प्रत्येक घर का कम से कम एक दीवार ऐसा हो, होना चाहिए जो गली से सटा हुआ हो। इसके बाद है मोहनजोदड़ो का निचला शहर आवासीय भवनों के उदाहरण प्रस्तुत करता है। और मोहनजोदड़ो जो है उसका जो निचला शहर था वह आवासीय भवनों के उदाहरण को प्रस्तुत करता था। इनमें से कई एक आँगन पर केंद्रित था जिसमें चारों ओर कमरे बने थे और संभवतः आँगन खाना पकाने और कताई करने जैसी गतिविधियों का केंद्र था। आँगन जो था वो आँगन में खाना पकाया जाता था, कताई वगैरह भी किया जाता था, उसी गतिविधियों का केंद्र था आँगन। यहाँ का एक अन्य रोचक पहलू लोगों द्वारा अपनी एकांतता को दिया जाने वाला महत्व था। भूमि जल पर बनी दीवारों में खिड़कियाँ नहीं, भूमि तल पर, सॉरी, भूमि तल पर बनी दीवारों में खिड़कियाँ नहीं है। इसके अतिरिक्त मुख्य द्वार के आंतरिक भाग तथा आँगन का सीधा अवलोकन नहीं होता है। अब देखिए, भूमि तल पर जो दीवारें बनी हुई है उन दीवारों में खिड़कियाँ बिल्कुल भी नहीं है। और इसके अतिरिक्त जो मुख्य द्वार है, मुख्य द्वार क्या का जो आंतरिक भाग है अथवा आँगन का वहाँ से आप आँगन का सीधा अवलोकन नहीं कर सकते हैं। इसके बाद है हर घर का ईंटों के फर्श से बना अपना एक स्नान घर होता था जिसकी नालियाँ दीवार के माध्यम से सड़क की गलियों से जोड़ती थी। और जितने भी घर होते थे उन घरों में ईंटों के फर्श से बना एक स्नान घर होता था और उसकी नालियाँ जो होती थी दीवार के माध्यम से सड़क की नालियों से जुड़ी होती थी। कुछ घरों में दूसरे तल या छत पर जाने हेतु बनाई गई सीढ़ियों के अवशेष भी मिले हैं। कुछ घर ऐसा भी है जिसमें दूसरे तल पर जाने के लिए सीढ़ियाँ जो बनाई जाती थी, सीढ़ियों के भी अवशेष मिले हैं। कई आवासों में कुएँ थे जो अधिकांशतः एक ऐसे कक्ष में बनाए गए थे जिसे बाहर से आया जा सकता था और जिसका प्रयोग संभवतः राहगीरों द्वारा किया जाता था। विद्वानों ने अनुमान लगाया कि मोहनजोदड़ो में कुओं की कुल संख्या लगभग सात सौ थी। अब विद्वान लोग जो थे सो पता लगाए कि मोहनजोदड़ो में जो कुओं की कुल संख्या है वह लगभग सात हजार है। नालियों के विषय में मैके लिखते हैं कि निश्चित रूप से यह अब तक खोजी गई सर्वथा संपूर्ण प्राचीन प्रणाली है। हर आवास।
गली की नालियों से जोड़ा गया था। मुख्य नाले गाड़े में जमाई गई ईंटों से बने थे और और उन्हें ऐसे ईंटों से ढका गया था जिसे सफाई के लिए हटाया जा सके। कुछ स्थान पर ढकने के लिए चूना पत्थर की पट्टिका का भी प्रयोग किया गया था। जल निकासी प्रणालियाँ केवल बड़े शहरों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि ये कई छोटी बस्तियों बस्तियों में भी मिली थी। लोथल में आवासों के निर्माण के लिए यहाँ कच्ची ईंटों का प्रयोग हुआ था, वही नालियाँ पक्की ईंटों से बनाई गई थी। यहाँ पे टॉपिक हमारा समाप्त हो, होता है। आगे की वीडियोज़ में हम लोग दुर्ग के बारे में जानेंगे, हड़प्पा सब संस्कृति, हड़प्पा सभ्यता में जो दुर्ग का क्या महत्व था। तो प्लीज़ आगे का वीडियोस पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तभी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे साथ बने रहें।